हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबों का ABC ACADEMY पर। तो फ्रेंड्स आइए आज के इस क्लास में बिहार सचिवालय इंटर लेवल के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर सेकंड लगाते हैं। जैसा कि आपको सेट नंबर फर्स्ट में बता ही दिया गया था, ज्ञान बिंदु का सेट हम लोग देखने वाले हैं। लेटेस्ट अभी आज के डेट में जब यह क्लास अपलोड हुआ है, कोई लेटेस्ट वाला कहिए कि प्रैक्टिस सेट है नहीं, और कुछ ही समय पहले, बस कुछ ही महीने पहले कहिए कि यह वाला सेट आया था। आपके एग्जाम के पैटर्न पे हर एक प्रश्न यहाँ पर है। आपको बताया गया था कि अगर आपके एग्जाम में पचहत्तर सवाल जीके से पूछा जाएगा, पचहत्तर में पचहत्तर सवाल जो होगा वो आपके इसी चैनल यानी कि ABC ACADEMY से रहेगा। यहाँ पर जो भी क्लास आएगा आप उसे देखते रहिएगा। नंबर थर्टी है, किस चार्टर के द्वारा भारत में ईसाई मिशनरियों के औपचारिक रूप से धर्म प्रचार की अनुमति दी गई थी? Option D right answer, charter अधिनियम 1833 के तहत दिया गया था। ध्यान रखिएगा, क्या कहा है ना, किस चार्टर के द्वारा भारत में ईसाई मिशनरियों के औपचारिक रूप से धर्म प्रचार की अनुमति दी गई थी, तो वह था 1813 वाला। नंबर सेकेंड है, निम्न में से कौन सा अधिनियम श्वेत पत्र पर आधारित था? ऑप्शन नंबर ए 1935 का भारत परिषद अधिनियम श्वेत पत्र पर आधारित था। ठीक है, ध्यान रखिएगा। नंबर थर्टी टू में यहाँ पे आपको मैच करना है। देखिए, श्रीरंगपट्टनम की संधि जो है ना सत्रह सौ बिरानवे में हुई थी। सगौली की जो संधि है यह हुई थी 1816 ईस्वी में। ठीक है, 1816 में। मंगलोर की संधि सत्रह सौ चौरासी में और राजपुर घाट की संधि 1806 में हुई थी। आप इसे जरूर याद कर लीजिएगा। ऑप्शन नंबर आपका थर्टी टू का सी यहाँ पर सही हो जाएगा। थियोसोफिकल सोसाइटी का अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय कहाँ पर है? बताइए, किसके बारे में कहा? थियोसोफिकल सोसाइटी। आपको इसके बारे में पता होना चाहिए कि मैडम ब्लाट्स्की और जो कर्नल अल्काट थे, इन्होंने 1875 ईस्वी में, ईस्वी कौन सा था? 1875, 1875 में न्यूयॉर्क में इसकी स्थापना ये लोग किए थे। ठीक है, तो आपको यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी टिक करना होगा। एक मिनट, क्या पूछा है यहाँ पे आपको अड्यार बताना होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा, अड्यार में आपको यहाँ पे बताना होगा। अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय, अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय अड्यार में आपको बताना है। और ऑप्शन के अकॉर्डिंग तो ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए। ठीक है, मुख्यालय स्थापना इसका हुआ था न्यूयॉर्क में। ठीक है, और अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय पूछेगा तो ऑप्शन नंबर बी अड्यार बता देंगे।
नंबर थर्टी फोर है, मौर्य काल में रज्जु ग्राहक, जिसे आप राजू कहते हो, इसका कार्य क्या था? इसका कार्य ना ऑप्शन नंबर बी, राजा के लिए धन जुटाने का काम होता था, ठीक है। देखिए ये जो अड्यार वाला है ना, यह आप समझ लीजिएगा कि अड्यार में इसका अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय अठारह सौ बेरासी ईस्वी में खोला गया था। जैसा कि आपको कहा गया कि अठारह सौ पचहत्तर में न्यूयॉर्क में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है, न्यूयॉर्क में स्थापना, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय अठारह सौ बेरासी में अड्यार में खोला गया था और न्यूयॉर्क में अठारह सौ पचहत्तर में ही यह बन गया था। नंबर थर्टी फाइव है, कह रहा है कि निशांधता, जिसे आप नाइट ब्लाइंडनेस कहते हो, यह किसकी कमी की वजह से होता है? यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर थर्टी फाइव का ए बताना होगा। मैट देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे यह ध्यान रखना होगा विटामिन ए की वजह से होता है। एक मिनट थोड़ा सा ना थर्टी फोर में ना यह वाला जो सवाल था ना थियोफिकल सोसाइटी। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबों का ABC ACADEMY पर। तो फ्रेंड्स आज के इस क्लास में आप बिहार सचिवालय जो कि इंटर स्तरीय है उसके लिए प्रैक्टिस सेट नंबर आप सेकेंड देखने वाले हो। जैसा कि आपको बताया गया है आपके एग्जाम के पैटर्न पर हूबहू यह वाला आपका प्रैक्टिस सेट है। आप लोग ध्यान से एक एक सवाल को देखिएगा और अच्छे से क्वेश्चंस पे पकड़ बनाइएगा। जिसका जवाब नहीं पता हो आप कोशिश करिए उसे याद कर लेने की। पचहत्तर सवाल अगर आपके बिहार सचिवालय इंटर स्तरीय में पूछा जाएगा तो पचहत्तर का पचहत्तरों सवाल आपको यहाँ पर मिलेगा। जो भी क्लास यहाँ पर दिया जा रहा है आप लोग उसे ध्यान से देखिएगा। हंड्रेड परसेंट गारंटी है इस बात का कि पचहत्तर का पचहत्तर सवाल आपको यहाँ पर करवा दिया रहा होगा, उसके बाद ही वह सवाल आपके एग्जाम में आएगा। तो थर्टी नंबर देखिए, कह रहा है किस चार्टर के द्वारा भारत में ईसाई मिशनरियों के औपचारिक रूप से धर्म प्रचार की अनुमति दी गई थी? ऑप्शन नंबर डी, चार्टर जो अठारह सौ तेरह आया था, इसके तहत भारत में ईसाई मिशनरियों के औपचारिक रूप से धर्म के प्रचार की अनुमति दी गई थी। निम्न में से कौन सा अधिनियम श्वेत पत्र पर आधारित था? ए राइट आंसर, उन्नीस सौ पैंतीस का भारत परिषद अधिनियम जो है ना, यह श्वेत पत्र पर आधारित था, ध्यान रखेंगे। नंबर थर्टी टू में आपको यहाँ पर मैच करना है कौन सी संधि कब कब हुई थी। देखिए श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी, कब हुई थी? सत्रह सौ बिरानवे में हुई थी श्रीरंगपट्टनम की संधि। संगौली, संगौली की संधि हुई थी वर्ष अठारह सौ सोलह ईस्वी में। मंगलोर अगर पूछे तो मंगलोर हुआ था सत्रह सौ चौरासी में और राजपुर घाट की संधि जो है यह हुआ था अठारह सौ छः में। इसे आप याद जरूर से ज़रूर कर लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बस चार आपको यहाँ पर दिख रहा है, इन चारों को आप अभी ही रट लीजिए यानी तो स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए। देखिए श्रीरंगपट्टनम की जो संधि है ना, वो तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध था ना, उसी का परिणाम था। इसमें टीपू सुल्तान हार गया था, यह ध्यान रखिएगा। जैसे राजपुर घाट की संधि है ना, राजपुर घाट की संधि इंदौर का जो यशवंत राव होलकर था और अंग्रेज, उनके बीच में एक शांति संधि के रूप में हुई थी। मैंगलोर की संधि है, मैंगलोर की संधि दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध का परिणाम था। और संगोली की संधि जो ऑप्शन नंबर आपके बी में दिया हुआ है, संगोली की संधि अंग्रेज और गोरखों के बीच में हुआ था, ठीक है, इसमें गोरखा हार गए थे। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पर। यहाँ पर पूछा है कि थियोसोफिकल सोसाइटी की अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर बी अड्यार में आपको बताना होगा। ध्यान रखिएगा, मैडम ब्लावट्स्की और कर्नल जो अल्काट थे, इन्होंने 1875 में, 1875 में न्यूयॉर्क में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किए थे, लेकिन अठारह सौ बिरासी में अड्यार में इसका अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय खोला गया था। मौर्य काल में रज्जु ग्राहक यानी कि राजूक का, का कार्य क्या होता था? इसका कार्य ना भूमि की माप करना होता था। मौर्य काल में रज्जु ग्राहक का काम क्या होता था? तो भूमि की माप करना होता था। देखिए आपको फिर से कहा जा रहा है, जो भी आप प्रश्न देख रहे हैं आपसे आशा करेंगे कि आप इन सारे प्रश्नों को याद कर लें, क्योंकि कुछ टाइम बाद जब आपका एग्जाम होगा उस वक्त काफ़ी लोग यह सोचेंगे कि काश एग्जाम का थोड़ा टाइम बढ़ जाए, ऐसे वैसे कुछ ना कुछ हो जाए। तो वैसा कुछ होगा नहीं, क्योंकि आ-, आपको पता है अगले साल इलेक्शन होना है, उससे पहले सारा कुछ कंप्लीट हो सकता है, करवा लिया जाए। एग्ज़ाम तो कम से कम आपका होना तय है, इसीलिए ध्यान रखिएगा इस बात का। निशांधता किसकी कमी के कारण होता है? निशांधता ना विटामिन ए की कमी से होता है, सही जवाब है। विटामिन ए का रासायनिक नाम आपसे पूछे तो आपको क्या बताना है? रेटिनॉल। रेडियोधर्मिता की खोज किसने किया था? तो रेडियोधर्मिता की खोज एच ए बैकुरल ने किया था, ऑप्शन नंबर डी सही जवाब है। विद्युत धनात्मक अधातु कौन सा है? हाइड्रोजन, ऑप्शन नंबर सी सही जवाब हो जाएगा। नंबर थर्टी एट है, सीसा संचालकों में प्रयुक्त अम्ल कौन सा है? H two S O four. सीसा संचालक में प्रयुक्त अम्ल होता है H two S O four. बच्चों के गुब्बारे को फुलाने के लिए किस गैस का उपयोग किया जाता है? Helium, option number C right answer हो जाएगा। मनुष्य के लिए अति आवश्यक पोषक तत्व है वसा, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन एवं खनिज। मनुष्य के लिए अति आवश्यक पोषक तत्व क्या होगा? वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एवं खनिज। घरों में विद्युत संयंत्र जोड़े जाते हैं। Option number B right answer, समानांतर क्रम में। घरों में विद्युत संयंत्र कैसे समानांतर क्रम में जोड़े जाते हैं। ध्वनि की गति सर्वाधिक होती है।
Option number B right answer, आपको इन सब में से स्टील ठीक करना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है शरीर में ऑक्सीजन की पूर्ति कौन करता है? तो शरीर में ना ऑक्सीजन की पूर्ति आरबीसी करता है, ध्यान रखिएगा आरबीसी करता है शरीर में ऑक्सीजन की पूर्ति। निम्नलिखित में से किसका ऊष्मीय मान अधिकतम होता है? वसा का, ए राइट आंसर, वसा का ऊष्मीय मान अधिकतम होता है। बताइए लौह इस्पात उद्योग में कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है क्या? तो लौह अयस्क होता है, कोयला, चूना पत्थर होता है, बॉक्साइट को बस यहाँ पे आप हटा दीजिए, ठीक है। तो 45 में आपको लौह अयस्क, लौह इस्पात उद्योग में ना कच्चे माल के रूप में लौह अयस्क, कोयला, चूना पत्थर का प्रयोग किया जाता है। अगर आपसे पूछे, यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, अगर आपसे पूछे कि पहला इस्पात कारखाना, आपको बताना है कि 1874 में बंगाल आयरन वर्कर्स कंपनी ने कुल्टी, जो कि पश्चिम बंगाल है, यहीं पर लगाया था। आपसे पूछा जाता है कि टिस्को की स्थापना कब हुई थी, ठीक है। टिस्को की स्थापना आपको 1907 बताना है, ठीक, ध्यान रखिएगा। और जैसे आपका भिलाई है, दुर्गापुर है और राउरकेला इस्पात कारखाना है, इसकी स्थापना पूछा जा जाता है किस पंचवर्षीय योजना में हुआ था, तो आपको बताना है दूसरे पंचवर्षीय योजना में भिलाई, दुर्गापुर और राउरकेला इस्पात कारखाना की स्थापना हुई थी। बिहार में होम रूल लीग के अध्यक्ष निम्नांकित में से कौन है? Mazharul Haq, option number C सही जवाब। बिहार में शहरी आबादी कुल आबादी का कितना परसेंट है? तो यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर डी ग्यारह दशमलव दो नौ परसेंट बताना होगा। अच्छा, जैसे आपने अभी देखा था ना, बिहार में होम रूल लीग के अध्यक्ष मौलाना मजहरुल हक बताया गया आपको। अब बताइए तो होम रूल आंदोलन के जनक भारत में कौन रहे थे, याद है? याद रखिएगा, भारत में पूछे एनी बेसेंट, बिहार में पूछे तो मौलाना मजहरुल हक थे। भारत में होम रूल आंदोलन पूछा जा सकता है कहाँ से आया, कहाँ से लिया गया, तब आपको बताना है कि आयरलैंड से आया था। ध्यान रखिएगा, भारत में होम रूल आंदोलन सबसे पहले बाल गंगाधर तिलक ने स्टार्ट किया था, ठीक है। बिहार राज्य की स्थापना के बाद ओडिशा राज्य कब अलग हुआ था? फर्स्ट अप्रैल 1936 को हुआ था। नंबर 49 का एक निम्न में से कौन सुमेलित है बताइए। देखिए ऑप्शन नंबर सी कह रहा है कि माता टीला बांध है बेतवा नदी पर, ठीक है, ध्यान रखिएगा यह माता टीला बांध बेतवा नदी बिल्कुल सही है। रानी लक्ष्मीबाई बांध आपसे पूछा, यह भी आपका हो जाएगा बेतवा नदी पर। रिहंद बांध अगर पूछेगा तो यह हो जाएगा रिहंद नदी पर है, यह रिहंद नदी पर ही है, ठीक है। और राजघाट बांध अगर पूछेगा तो आपको बताना है फिर से बेतवा नदी पर है, ठीक है, इसे याद कर लेंगे। नंबर फिफ्टी में नाम और विभाग के बारे में मैच करके बताइए कि कौन सा सही होगा। दीवान ए विजारत जो है ना, यह ना वित्त कहिए या वजीर विभाग हुआ करता था, ठीक है। दीवान ए अर्ज सैन्य विभाग, दीवान ए जो रि रियालत है या विदेश विभाग होता था, और दीवान ए इंसा होता था पत्राचार विभाग। इसे आप याद कर लीजिएगा, सब सही मिला हुआ है, ठीक है। नंबर 51 में बताएं, मौलिक अधिकारों की अवधारणा किस देश के संविधान से ग्रहण किया गया है? ऑप्शन नंबर डी अमेरिका से। मुख्यमंत्री नगर सृजन योजना से संबंधित निम्नलिखित कथन पर विचार करिए। नंबर 52 को फिलहाल रहने दीजिए। देखिए नंबर 53 कह रहा है दसवीं अनुसूची संविधान में किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था? बताइए, दसवीं अनुसूची कह रहा है कब जोड़ा गया था, किस संविधान संशोधन के तहत, आपको बताना होगा। बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी के तहत यह जोड़ा गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में पहला रेल लाइन किसके शासनकाल में डाला गया था, बताइए। यहाँ पे आपको बताना है 54 में option number A Lord Dalhousie के समय में, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 65 पर। बताइए कि 65 को छोड़िए 66 को देखिए। सल्तनत की राजधानी के रूप में आगरा की स्थापना किसने किया था? A right answer Sikandar Lodi ने किया था। सल्तनत की राजधानी के रूप में आगरा की स्थापना सिकंदर लोदी ने किया था, ध्यान रखिएगा। 1504 में सिकंदर लोदी ने आगरा शहर की नींव डाली थी। पटना का नाम अजीमाबाद निम्नांकित में से किसके नाम पर रखा गया था? ऑप्शन नंबर ए मुगल राजकुमार के नाम पर। चलिए नंबर 69 देखिए, 68 को छोड़ के सबसे बड़ा हिमनद निम्नलिखित में से कौन है? तो ऑप्शन नंबर आपको यहाँ पर हिमनद गंगोत्री हो जाएगा, ठीक है। जो कहाँ पर है पूछा जा सकता है, कहाँ? उत्तराखंड में है। इसका ना गंगोत्री जो है ना 25 किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है, किसका? हिमनद का। फिर आपका कंचनजंगा है, इसका आपको 16 किलोमीटर एरिया याद रखना होगा। केदारनाथ का पूछे 14 किलोमीटर, और रुंडून जो है यह है 16 किलोमीटर, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 80 पर।
राष्ट्रपति शासन किस अनुच्छेद के अंतर्गत बताइए कि लगाया जाता है? देखिए 80 में आपको बताना होगा ऑप्शन नंबर बी 356 के तहत राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत एक ऐसा चेक है जो बैंक के सुविधा अनुसार अदा किया जाता है। किसने कहा था? Option number A K T Shah ने कहा। बलवंत राय मेहता समिति ने किस प्रकार की पंचायती राज व्यवस्था की अनुशंसा की थी? त्रिस्तरीय। ऑप्शन नंबर ए 82 का ए आपको बताना होगा। दुनिया के मजदूरों एक हो का नारा किसने दिया था? Option number B Karl Marx के द्वारा दिया गया था। कार्ल मार्क्स ने दास कैपिटल और कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो नामक से पुस्तक लिखी थी जो काफ़ी ज़्यादा फेमस था। और एक बात ध्यान रखिएगा, जार जो वर्ड दिया हुआ है, रूस के शासक को जार कहा जाता था। इंग्लैंड में गौरवपूर्ण क्रांति कब हुई थी? तो ऑप्शन नंबर आपको ए 1688 में बताना है। आपातकालीन अधिकार संविधान के साथ धोखा है, यह किसका कथन है? हृदयनाथ कुंजरू के द्वारा यह बात कही गई थी। क्या कही गई थी? आपातकालीन अधिकार संविधान के साथ एक धोखा है। क्या रहा निम्न में से कौन सा रिट व्यक्तिगत स्वतंत्रता का मैग्ना कार्टा है? बंदी प्रत्यक्षीकरण, ऑप्शन नंबर सी। भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में बिहार का क्रम कितने नंबर का है? बिहार का क्रम है बारहवां, ऑप्शन नंबर सी। उत्तरी अमेरिका का सुपीरियर झील का प्रसिद्ध क्षेत्र है, ऑप्शन नंबर ए लौह अयस्क भंडार हो जाएगा। भारतीय संविधान का सोलहवां भाग जो है संबंधित है कहाँ से? ऑप्शन नंबर डी कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंधों से संबंधित है। जब कोई वस्तु वृत्तीय मार्ग पर एक समान चाल से गति करती है तो, तो उसका वेग परिवर्तनीय होता है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब हो जाएगा। पारदर्शी यंत्र का क्या उपयोग है? ऑप्शन नंबर सी पनडुब्बियों में से बाहर की वस्तुओं को देखने के लिए लगा होता है पारदर्शी यंत्र। मिट्टी के तेल के लैंप की बत्ती में तेल चढ़ने का कारण है, क्या कारण है? ऑप्शन नंबर बी केशिकत्व सही जवाब हो जाता है। इंसुलिन स्रावित होती है पैंक्रियाज यानी कि अग्नाशय से स्रावित होती है इंसुलिन। पोर्टलेट पोर्टलैंड जो सीमेंट है इसके प्रमुख संघटकों में क्या शामिल होते हैं? तो यहाँ पे लाइम, सिलिका और एल्यूमिनियम आपको बताना है। पोर्टले पोर्टलैंड सीमेंट के प्रमुख संघटक के रूप में क्या? तो लाइम, सिलिका और एल्यूमिना होता है। दूध उदाहरण है एक किसका? ऑप्शन नंबर सी इमल्सन का। किस भौतिक राशि का मात्रक टेस्ला है?
चुंबकीय क्षेत्र का। ऑप्शन नंबर सी सही जवाब हो जाएगा। चुंबकीय चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक टेस्ला होता है। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक पूछेगा तब आपको वेबर बताना होता है, और अगर आपसे ज्योति फ्लक्स का एसआई मात्रक पूछे तब आपको ल्यूमेन बताना है। चुंबकीय प्रेरण का एसआई मात्रक पूछे तो आपको गाउस बताना है। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी कीड़ों द्वारा प्रसारित नहीं होती है? देखिए, जैसे आपका टाइफाइड दिया हुआ है ना, प्लेग दिया हुआ है ना, इसके अलावा मस्तिष्क शोथ आपका तीनों दिया हुआ है ना, ये सभी ना जीवाणु के द्वारा होता है, ध्यान रखिएगा। इनमें से ऑप्शन नंबर डी कोई नहीं होगा। निम्न में से कौन सा रसायन वोटिंग स्याही में प्रयोग किया जाता है? जब वोट डालते हैं तो स्याही लगाया जाता है ना नेल्स पे, नेल पे, तो वहाँ पे बताइए क्या होता है। तो ऑप्शन नंबर आपको सिल्वर नाइट्रेट ए बताना होता है, ठीक है। निम्नलिखित में से किस राज्य में काली मिर्च और इलायची का उत्पादन होता है? ऑप्शन नंबर आपको यहाँ पर डी बताना होगा, केरल में होता है। सूची को यहाँ पर मैच करिए, कौन सी समिति किस वर्ष में बनी थी? तो देखिए, टी के गुंथन है ना 1988 में आया था, अशोक मेहता 1977 में आया था, बलवंत मेहता संतावन में आया था और सिंघवी समिति उन्नीस सौ छियासी में आया था। इस तरह से सही जवाब ऑप्शन नंबर अगर देखना चाहें तो डी हो जाएगा। राज्य में महा महाधिवक्ता पद का उल्लेख भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद 165 में, ऑप्शन नंबर सी सही जवाब है। सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? चलिए कमेंट करके बताइए। सौर मंडल का सबसे अच्छा सबसे ठंडा ग्रह पूछा है, सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है? 103 का राइट आंसर बताइए कमेंट करके। भारत का रूर किस नदी बेसिन को कहा जाता है? दामोदर नदी को कहा जाता है। भारत का रूर पूछता है, दामोदर आपको बताना होता है। छोटा नागपुर औद्योगिक क्षेत्र का विकास संबंधित रहा है, यहाँ पे आपको ये बताना है, कोयला की खोज से संबंधित है छोटा नागपुर औद्योगिक क्षेत्र। बताइए कि गरिया उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर डी, गरिया उत्सव कहाँ मनता है? त्रिपुरा में मनाया जाता है। यह एक आदिवासियों का नृत्य है, ध्यान रखेंगे, मतलब उत्सव है, पर्व होता है। रॉटरडम का व्यस्त बंदरगाह कहाँ अवस्थित है? नीदरलैंड में, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं थे? देखिए, आर डी बनर्जी थे, के एन दीक्षित थे, एम एस वत्स थे, डी वी स्मिथ नहीं थे, ध्यान रखिएगा। जो वी वी ई स्मिथ है, वी ए स्मिथ है ना, ये संबंधित नहीं है। ये ना भारतविद और कहिए कला इतिहासकार के रूप में फेमस रहे हैं। सिंधु घाटी जो सभ्यता है, जिन नदियों के तट पर बसी थी वे कौन-कौन सी हैं?
सिंधु और झेलम के तट पर। इन दोनों का तो खैर चर्चा ही नहीं करना है, सिंधु और झेलम सही जवाब हो जाएगा। अब यहाँ से आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 125 पर। बताइए कि भारत में मुद्रा संबंधी नोटों का निर्गमन प्रणाली आधारित है कहाँ पर? अच्छा क्वेश्चन है, बताइए। कह रहे भारत में मुद्रा संबंधी नोटों का जो निर्गमन प्रणाली आधारित है वह किस पर है? आपको यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बताना होता है, न्यूनतम कोष पर आधारित होता है। ठीक है, बताइए कि छिपी बेरोजगारी से क्या तात्पर्य है? इसका मतलब होता है ना, किसी कार्य में जो उस व्यक्ति का काम नहीं हो वह भी लगा रहे, मतलब अधिक व्यक्ति का लगा रहना कहलाता है। यह सवाल देखिए कह रहा है कि भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में वृक्षारोपण का क्षेत्र कितना है? तो आप यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी 2341 वर्ग किलोमीटर आपको टिक करना था। हाल ही में जारी सतत विकास रिपोर्ट रहने दीजिए इसे। बताइए कि पोस्ट शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? पोस्ट का ना गोल्फ में किया जाता है, डी सही जवाब है। कंप्यूटर के एक मेनू में बताइए, ऑप्शन नंबर बी कमांड्स की लिस्ट होती है। यहाँ पर यह सवाल अच्छा है, बताइए मिस यूनिवर्स का पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला निम्न में से कौन है? यह सवाल कभी नहीं बदलेगा, ये आपको सुष्मिता सेन बताना है। माय प्रेसिडेंशियल ईयर्स पुस्तक के लेखक का नाम option number C R Venkataraman सही जवाब है। राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय विमानपत्तनम कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन नंबर आपको डी हैदराबाद में है। एड्स का पूरा नाम क्या होता है, फुल फॉर्म क्या होता है? तो option number C acquired immune deficiency syndrome. दूध के फटने से कौन सा एसिड उत्पन्न होता है? Option number C right answer lactic acid. संतरे किसके प्रबल स्रोत होते हैं? ऑप्शन नंबर आपको डी संतरा जो है ना विटामिन का प्रबल स्रोत होता है। एंटीटॉक्सिन का इंजेक्शन किसकी रोकथाम के लिए दिया जाता है? ऑप्शन नंबर ए टिटनेस के लिए दिया जाता है। एंटीटॉक्सिन का इंजेक्शन टिटनेस की रोकथाम के लिए दिया जाता है। टिटनेस में तंत्रिका तंत्र जो अंग है यह प्रभावित होता है, ध्यान रखेंगे। यहाँ पर 39 में यानी 139 में कह रहा था, चलिए यह सवाल रहने देते हैं। जैसे आपका चांदी है ना, चांदी का क्या संकेत होता है बताइए? तो चांदी का होता है ना कि ए और जी, ठीक है। सोना का क्या होता है? सोना का होता है ए और यू, ठीक है, ए यू होता है। तो देखिए इसके बाद सेट नंबर थर्ड है जो कि आपको थंबनेल पे कहिए क्लास शो कर ही रहा है, आप लोग इसे टच करके देख सकते हैं। आप लोग और अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग ना एक प्लेलिस्ट बना हुआ है, आकर चेक कर लीजिएगा। एक या दो प्लेलिस्ट है, चेक करेंगे काफ़ी अच्छा रहेगा। एक तो आप सबसे पहले खान जीएस स्पेशल करके है, उसे आप लोग देखिए। खान सर का जो भी क्लास वगैरह था, नोट्स वगैरह था, सारा का क्लास स्पेशल जो नोट्स का ये टॉपिक वाइज है ना, वह दिया जा चुका है। आप प्लेलिस्ट आकर चेक करिएगा। साथ ही साथ एन सी ई आर टी सार संग्रह, एन सी ई आर टी जो सार संग्रह है महेश कुमार बर्नवाल सर का लेटेस्ट एडिशन वाला, उसका भी क्लास आपके लिए अवेलेबल है। आप लोग प्लेलिस्ट आकर के चेक कर लीजिएगा। और आप इस क्लास को देखिए, इसी क्लास से कहिए कि यह सारे प्रश्न जो अभी आप देख रहे हो यह तैयार किया जाता है। सारे टॉपिक का क्लास वहाँ पर आपको मिल जाएगा। प्लेलिस्ट आकर आप लोग ज़रूर चेक कर लीजिएगा। अगर क्लास पसंद आया हो तो वीडियो को आप लाइक कर ही देंगे। bssc के लिए क्लास को, चैनल को, चैनल को सब्सक्राइब करके क्लास को आप शेयर कर दीजिएगा। यह आपका काम है, यह आप ज़रूर कर दिया करेंगे। और बेस्ट से बेस्ट क्लास देना मेरा काम है, वह क्लास आपके लिए आता रहेगा।